हेलो एवरीवन, आज हम देख रहे हैं एक नया स्ट्रेटजी जिसका नाम है moving average convergence divergence strategy. So इससे पहले हमने आपके साथ आरएसआई के साथ मूविंग एवरेज का स्ट्रेटजी डिस्कस किया था। अगर आप उसको नहीं देखेंगे तो उस आई बटन में आपको यहाँ क्लिक करके देख सकते हैं वो भी। बट आज का स्ट्रेटजी डिस्कस करने से पहले हमको दो तीन चीज़ें देखिए। यहाँ पे हमको क्या क्या इंडिकेटर यूज़ करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल हमको तीन मूविंग एवरेज यूज़ करना है। एक सबसे फर्स्ट जो मूविंग एवरेज होगा वो होगा आपका ट्वेंटी वीक या सॉरी ट्वेंटी मूविंग एवरेज। अब अगर आप वीकली चार्ट है तो उसको वीकली बोल देंगे, ट्वेंटी वीक बोल देंगे। डेली चार्ट पे यूज़ करेंगे तो उसको ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज बोल देंगे। सो ट्वेंटी, दूसरा फिफ्टी और तीसरा टू हंड्रेड मूविंग एवरेज। सो ये तीन मूविंग एवरेज हम यूज़ करेंगे चार्ट में। और जो भी टाइम फ्रेम है, मतलब जिस भी चार्ट अभी टाइम फ्रेम अगर मंथली है तो इसको ट्वेंटी मंथ और फिफ्टी मंथ और two hundred month moving average बोल देंगे, ठीक है। सो स्ट्रेटजी में डायरेक्ट आते हैं हम, क्या करना है हमको। बेसिकली हमको देखना है कि प्राइस जो है आपका वो 200 जो मूविंग एवरेज है इसके ऊपर सपोर्ट लेना चाहिए। आपका प्राइस जो है 200 मूविंग एवरेज पे सपोर्ट लेना चाहिए। अगर ये देखिए आपका सन फार्मा का चार्ट है, यहाँ ये मंथली चार्ट है तो ये इसका 200 मंथ पे यहाँ पे सपोर्ट लिया, ठीक है। सो फर्स्ट क्राइटेरिया हो गया आपका, इसके आसपास सपोर्ट ले सकता है या इसके ऊपर सपोर्ट लेके अपवर्ड डायरेक्शन में स्लाइटली मूव बनाना चाहिए, ठीक है। ये देखना चाहिए कि यह वाला जो मूविंग एवरेज है इसको क्रॉस नहीं किया है, मतलब इसको ब्रेक करके नीचे नहीं गया है। सो इसके ऊपर प्राइस होना चाहिए 200 मूविंग एवरेज के ऊपर। साथ में जो ऑर्डर है आपका जो मूविंग एवरेज का, मतलब जो 20 जो आपका मूविंग एवरेज है वो 50 से ऊपर होना चाहिए। जैसे यहाँ पे ये क्रॉस करके ऊपर गया, सो ऐसे आपका 20 वीक 50 से ऊपर होना चाहिए और नीचे आपका 200। सो ऊपर 20, नीचे 50 एंड उसके नीचे 200। सो इनका एक इंक्रीजिंग ऑर्डर में इनका सीक्वेंस होना चाहिए, ठीक है। सो यहाँ ऐसा केस बनेगा जब यहाँ पे सपोर्ट लेगा 200 पे और उसके बाद में जो मूविंग एवरेज है वो आपस में एक एक सीक्वेंस में आ जाएंगे, मतलब ऊपर नीचे, ऊपर जो है सबसे छोटा मूविंग एवरेज, फिर उसके बाद में बड़ा, उसके बाद में बड़ा। सो यहाँ पे हमको एंट्री लेना है, जब ऐसे वाला पॉइंट पे है वहाँ पे हमको एंट्री ले सकते हैं। और उसके बाद में हमको एग्जिट कहाँ लेना है, एग्जिट तब लेना है जब आपका जो ये वाला moving average, first moving average हो, छोटा वाला मूविंग एवरेज, इसको अगर क्रॉस कर ले प्राइस, तब हमको यहाँ पे एग्जिट ले सकते हैं। इनकेस अगर वर्टिकल मूव आए तब, ठीक है। अगर ये जो मूव है यहाँ पे देखिए, जहाँ पे शार्प मूव आ रहा है तो इसमें हम क्या करेंगे, इसका छोटा मूविंग एवरेज है सबसे ट्वेंटी, ये जैसे मंथली चार्ट है तो ट्वेंटी मंथ मूविंग एवरेज है, अगर ये क्रॉस करेगा, ये काटेगा तो हम इसको एग्जिट कर लेंगे। जैसे अगर इसको प्रीवियसली देखें यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे देखिए 200 तो बना नहीं था मंथ मंथली चार्ट पे। अगर इसको वीकली में कन्वर्ट करें हम, वीकली में देखिए, वीकली में देखिए, अब यहाँ पे देखिए वीकली में अगर हम इसको देख सकते हैं, यहाँ पे ये वीकली मंथ एवरेज, इसका वीकली 200 एवरेज है, इसके ऊपर जो प्राइस है ट्वेंटी और फिफ्टी दोनों के ऊपर आ गई प्राइस यहाँ पे सपोर्ट लेके। सो यहाँ पे हमारा एंट्री बन सकता है इसमें, ठीक है। और दूसरा चीज़, अब इसको एग्जिट कहाँ लेनी है? एग्जिट आप दो तरीके से ले सकते हैं, या तो आप इसका जो ट्वेंटी मूविंग एवरेज है उसको क्रॉस करने पर ले लेंगे, और या फिर इसको फिफ्टी पे क्रॉस करेगा तब लेंगे। बट अगर आपका शार्प मूव होगा तो हम छोटे मूविंग एवरेज को क्रॉस करते ही एग्जिट ले लेंगे। बट देखिए यहाँ पे शार्प मूव है नहीं, यहाँ पे ऑलमोस्ट ये 45 डिग्री या उससे कम पे है, तो यहाँ पे हम जो है इसको 50 डे क्रॉस करने पर ही इसका एग्जिट लेंगे, ठीक है। सो एंट्री का रूल हो गया कि तीनों मूविंग एवरेज ऊपर से नीचे ऑर्डर में होना चाहिए, साथ में प्राइस है जो 200 पे सपोर्ट लेके यहाँ से बाउंस करना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए इसमें जो है, इसमें एग्जिट कहाँ मिला हमको, ये ऑलमोस्ट एंट्री था आपका, ऑलमोस्ट ये था 150 का लेवल, और एग्जिट मिला यहाँ पे जाके, ये वाला जो एरिया है यहाँ कहीं जाके, ठीक है। सो ऑलमोस्ट ये 876 के आसपास यहाँ पे एग्जिट मिला, ठीक है। और चाहे तो आप यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे सडन एकदम शार्प मूव था तो हम इसको ऊपर के लेवल पे, मतलब आपका फर्स्ट जो छोटा मूविंग एवरेज अगर काटा प्राइस वहाँ पे भी एग्जिट ले सकते हैं, लेकिन इसके अंदर क्या होगा, बार बार आपको एग्जिट मिलेगा। इसलिए कोशिश यही करना है कि बिल्कुल ही एकदम शार्प मूव आए तो आप इसमें कर लें, अदरवाइज अगर स्लाइटली 45 डिग्री 50 डिग्री तक का मूव हो तो आप 50 degree 50 day moving average या 50 वीक मूविंग एवरेज क्रॉस करने पर ही इसको यहाँ से एग्जिट लेंगे, ठीक है। सो यहाँ पे इसी चार्ट को देखिए, अब यहाँ पे जो प्राइस है यहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज पे सपोर्ट नहीं लिया, यहाँ क्रॉस कर गया, तो फिर यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम इसको हायर टाइम फ्रेम में स्विच कर देंगे। सो फिर हमने इसको मंथली चार्ट पे स्विच किया। मंथली पे चार्ट पे स्विच करने से देखिए अब ये जो प्राइस था ये आके मंथली के 200 मूविंग एवरेज पे सपोर्ट लिया है और यहाँ से फिर एक अप अपवर्ड मूव दिया है। सो यहाँ पे अभी इसमें एग्जिट इस ट्रेड में अभी नहीं मिला है और इसमें लंबा ट्रेड मिलेगा, मतलब आपको एक दो साल से ज़्यादा का ट्रेड भी मिल सकता है। सो, ये था आपका सन फार्मा का। अभी साथ में एक और चार्ट देखते हैं, जैसे टीसीएस का चार्ट है ये। टीसीएस के चार्ट पे देखिए आप, जो प्राइस है यहाँ पे 200 पे सपोर्ट लिया, उसके बाद में 20 के ऊपर आ गया, 20 के नीचे 50 है, उसके नीचे 200, ये वीकली चार्ट है। सो, ये यहाँ प्राइस आया और जो प्रीवियस जो लो है, सॉरी प्रीवियस जो हाई है उनको भी यहाँ पे क्रॉस किया है, ये भी ध्यान में रखना आपको। प्रीवियस हाई जो है उसको अगर क्रॉस करेगा तो वहाँ पे चांस रहेगा कि वहाँ पे आपको जो है स्टॉप लॉस ट्रिगर नहीं होगा। सो यहाँ पे कहीं इसमें अगर एंट्री बनता था, उसके बाद में एग्जिट देखिए इसके अंदर ये प्राइस था लगभग बाईस सौ पिचासी के आसपास, और उसके बाद में एग्जिट यहाँ कहीं इसके अंदर इसने क्रॉस किया, यहाँ पे भी नहीं किया, यहाँ टच किया, बट यहाँ क्रॉस कर लिया तो लगभग साढ़े तीन हज़ार के आसपास इसमें एग्जिट मिला, ठीक है। अभी इसको अगर करंट में लेवल पे देखेंगे तो देखिए वापस से जो प्राइस है एक वापस से एक प्राइस करेक्शन भी हुआ, एक टाइम करेक्शन भी हुआ, ठीक है। ये प्राइस करेक्शन हुआ नीचे और टाइम करेक्शन हुआ, लेकिन वापस से यहाँ 200 के आसपास इसने कहीं कहीं सपोर्ट लेके फिर से एक हायर लो फॉर्मेशन किया इसने, higher high higher low. So यहाँ पे देखिए जो मूविंग एवरेज है वो क्रॉस किया है यहाँ पे, और जो प्रीवियस जो लो था इसका, अगर इसको कंसिडर करें हम प्रीवियस लो, ये 5 जून के आसपास 29 मई का था, ये लेवल था लगभग 3336 के आसपास। इसके आसपास अगर इसको क्रॉस किया, यहाँ एंट्री बनता था, और एक जो स्टॉप लॉस रखना है वो हमको प्रीवियस लो कंसिडर करना है, लगभग ये 3181 के आसपास था, बट यहाँ पे एक बार इसने टच किया लेकिन इसको ब्रेक नहीं किया। सो उस इस ट्रेड में भी हमको अभी तक इसमें एग्जिट नहीं मिला है। सो बेसिकली आपको ध्यान ये रखना है कि मूविंग एवरेज है वो एक ऑर्डर में होना चाहिए, साथ में जो प्राइस है अगर आपका एक बड़े ट्रेंड के बाद में फिर इसने एक 200 के आसपास अगर सपोर्ट लेके फिर से हायर लो हायर हाई बनाते हुए जा रही है, तो हम इसके अंदर एक ट्रेड ले सकते हैं investing के पर्पज़ से। और अगर आपका छोटा टाइम फ्रेम है तो ये ट्रेडिंग के पर्पज़ से, अगर आवरली और डेली टाइम फ्रेम है तो उसमें आप स्विंग ट्रेडिंग भी कर सकते हैं और ये investing कर सकते हैं अगर वीकली और आपका मंथली चार्ट होगा तो। सो सेम जो ये पैटर्न है वो आपका किसी भी टाइम फ्रेम पे एप्लीकेबल होगा। सो ये था आपका आज का स्ट्रेटजी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।